जी दोस्तों, कैसे हैं आप? इस वीडियो में मैं आपको दो चीज़ें बताऊंगा। एक ये कि मार्केट प्लेस जो है वो क्या होता है, और दूसरा ये कि जो टॉप टेन NFT की जो मार्केट प्लेसेस हैं जो वो आप कौन-कौन सी हैं और कहाँ पर आप जाके अपने NFTs को बेच सकते हैं। तो सबसे पहले ये मार्केट प्लेस एक ऐसी जगह को कहते हैं जहाँ पे मार्केट लगती है, बस। यानी अगर आप ये इसमें से प्लेस को हटा दें तो भी इसका मतलब सेम ही रहेगा। हम नॉर्मली मार्केट कहते हैं कि यार हम मार्केट जा रहे हैं ये लेने के लिए या वो ख़रीदने के लिए, तो अग, लेकिन बाहर की दुनिया में मार्केट भी कहते हैं और मार्केट प्लेस भी कहते हैं, ठीक है। तो ये मार्केट कहीं लिखा हुआ है या मार्केट प्लेस लिखा हुआ है तो एक ही बात होती है। आप यूँ समझ लें कि अगर आप india में हैं तो india में अमेज़न है, तो अमेज़न एक बहुत बड़ी मार्केट प्लेस है, ठीक है, जहाँ पर के बहुत सारे सेलर्स होते हैं, वो अपनी अपनी चीज़ें बेचते हैं, लोग ख़रीदते हैं, वो एक मार्केट प्लेस है। इस, इसी तरह से कोई सी भी वेबसाइट है, अगर आप फेसबुक पर चीज़ें बेचते हैं या किसी भी और एप्लीकेशन के ऊपर, ऐप के ऊपर आप चीज़ें बेचते हैं या वहाँ से दूसरे लोग बेचते हैं और आप ख़रीदते हैं, तो वो भी एक मार्केट प्लेस होती होती है। ओके, तो अब मैं आपको अपने जो मेन जो टॉपिक है कि जो टॉप टेन NFT market places क्या हैं जहाँ पर आप अपनी NFTs को बेच सकते हैं। तो उसमें सबसे पहले जो मार्केट है वो है, और जो दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है उसका नाम है ओपन सी। ये आप देख रहे हैं ओपन सी। अब देखें इन्होंने क्या लिखा हुआ है, डिस्कवर, कलेक्ट एंड सेल, ठीक है। यानी आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं कि आपको कौन सी कोई कौन कौन सी NFTs market में बिक रही हैं, आप उनकी कलेक्शन बना सकते हैं, यानी आप उनको ख़रीद कर अपनी कलेक्शन के अंदर रख सकते हैं और बाद में अगर आप उनको बेचना चाहें तो बेच सकते हैं। और सेल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, यानी आप अपनी NFTs को ख़ुद भी अगर आप बनाते हैं तो आप अपनी NFTs को भी यहाँ पे सेल कर सकते हैं। ये दुनिया की इस वक्त सबसे बड़ी मार्केट प्लेस है, ठीक है। ये देखें इन्होंने फिर वही लिखा हुआ है मार्केट प्लेस, ठीक है, world's first and largest NFT market place. इसको अगर हम खाली मार्केट भी लिख दें तो एक ही बात होती है, लेकिन ये नॉर्मली मार्केट प्लेस लिखते हैं हर जगह पे। तो ये वेबसाइट है ओपन सी, सबसे बड़ी NFT की मार्केट प्लेस है इस वक्त। मार्केट ये कंपनीज हैं, ये ऊपर नीचे होती रहती हैं, बिल्कुल जैसे कॉइन्स, कभी एक कॉइन ऊपर चला जाता है, कभी दूसरा कॉइन ऊपर आ जाता है, कभी एक नीचे आ जाता है, कभी दूसरा आ, दूसरा नीचे आ जाता है, तो ये भी ऊपर नीचे होते रहते हैं। लेकिन इस वक्त टॉप टेन में जो नंबर वन पर वेबसाइट है और <clears throat> जो जो इस वक्त सबसे बड़ी मार्केट है वो यही है ओपन सी, ठीक है। और इसके इसका एक ऐसा बेनिफिट है जो अभी किसी और मार्केट प्लेस में नहीं है।
वो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन मैं आपको ये चीज़ क्लियर कर दूँ कि अभी है, ठीक है? हो सकता है कि जब आप ये वीडियो देख रहे हैं उस वक्त तक डिफरेंट और जो मार्केट प्लेसेस हैं उनके अंदर नए फीचर्स आ चुके हों, तो अभी उनमें नहीं है तो इसलिए मैं बता नहीं सकता कि वो क्या होगा, कब होगा। लेकिन इस वक्त जो मार्केट प्लेस है उसके इनका जो मेन चीज़ है बेसिकली आप यहाँ पर अपने NFTs को सेल सेल करेंगे। आ, इस वीडियो में मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि भाई NFT को कैसे क्रिएट किया जाता है, उसको उसकी मिंटिंग, आपने एक लफ्ज़ सुना होगा mint करना NFT को, आ, कहाँ गया, ठीक है। आ, ये डेफिनेटली अगर आपने आप NFTs के अंदर हैं तो आपने एक लफ्ज़ सुना होगा mint, NFT को mint करना होता है या मिंटिंग होती है। ये क्या चीज़ है ये मैं आपको अभी इसमें एक्सप्लेन नहीं कर सकता क्योंकि एक एक चीज़ को एक्सप्लेन करने जाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ कि टॉप टेन मार्केट प्लेसेस कहाँ हैं जहाँ पर आप NFT sell कर सकते हैं अपने या वहाँ से ख़रीद सकते हैं। तो ये एक पहली टॉप मार्केट प्लेस है, ठीक है। नेक्स्ट की तरफ अब मैं आगे बढ़ता हूँ आपको। आ, अच्छा, मैं आपको जो सॉरी से बताना भूल गया कि इसका जो स्पेशल फीचर स्पेशल फीचर इसका ये है जो अभी किसी और मार्केट प्लेस के अंदर नहीं है, वो ये कि सारी जितनी इस वक्त NFT की मार्केट प्लेस मार्केट्स हैं ना, वो इथेरियम के ऊपर बेस्ड है, इथेरियम ब्लॉकचेन के ऊपर। इसका मतलब ये है कि जब भी आप यहाँ पे अपने NFT को क्रिएट करते हैं, उसको mint करते हैं, उसके बाद उसको सेल करते हैं, तो आपको अब इथेरियम या ETH जो है, जो टोकन है, उस उसके वो आपको फीस देनी पड़ती है हर ये सारे काम करने के लिए। अब हम अगर आपको अंदाज़ा है कि मार्केट में इथेरियम की प्राइस क्या है तो आपको आ, ये पता होगा कि इथेरियम की जो गैस प्राइस है बहुत ज़्यादा हो सकती है। इस वक्त फोर्टी फाइव डॉलर्स के करीब दिखा रहा है, लेकिन अगर नॉर्मली ये hundred, two hundred, three hundred, even four hundred से ऊपर भी गई हुई है ये इसकी गैस, जैसे गैस फीस कहते हैं। तो तो एन एफ प्रॉब्लम इस वक्त ये है कि जो ज़्यादातर जो मार्केट प्लेसेस हैं, तकरीबन बल्कि सभी, तकरीबन सभी की सभी जो हैं वो इथेरियम की बेस पे, पे है, चलती हैं सारी ब्लॉकचेन के ऊपर। इसका मतलब ये कि आप जब भी यहाँ पे मार्केट में आएंगे, अगर आप कोई NFT ख़रीदना चाहते हैं तो आपको इथेरियम में गैस फीस पे करनी पड़ेगी जो कि बहुत ज़्यादा है। अगर आप यहाँ पे NFT को mint करते हैं तो आपको इथेरियम चाहिए गैस फीस पे करने के लिए। अगर आप आपके NFT को कोई ख़रीदता है तो आपको गैस फीस पे करनी है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लें, अगर आपके NFT की डॉलर की जो प्राइस है वो सौ डॉलर है, तो अगर आपसे कोई वो ख़रीदता है तो आपको वो उसको बेचने के लिए उससे ज़्यादा फ़ीस देनी पड़ जाएगी। ओके, तो ये चीज़ आपको अपने जहन में रखने की ज़रूरत है कि अभी ज़्यादा तकरीबन सभी के सभी मार्केट जो हैं NFT marketplace वो इथेरियम बेस्ड हैं। और लेकिन लेकिन जो इसका स्पेशल फीचर जो मैं बार बार आपको कहना चाह रहा हूँ, बताना चाह रहा हूँ कि अब इन्होंने पहली दफ़ा एक पॉलीगॉन जो नेटवर्क है, ठीक है, पॉलीगॉन ब्लॉकचेन है, वो भी अपने इससे अपने इस मार्केट प्लेस में ऐड कर दिए। इसका मतलब ये है कि आप अपने NFT को पॉलीगॉन नेटवर्क को के यूज़ करते हुए ओपन सी के ऊपर बेच सकते हैं। और और सबसे बड़ी बात ये कि पॉलीगॉन पे आपको बेचने की कोई फ़ीस नहीं है, ना उसको क्रिएट करने की NFT को, ना उसको mint करने की, ना ही उसको सेल करने की। आप ज़रा सोचें कि एक तरफ इथीरियम बेस्ड नेट ब्लॉकचेन है जहाँ पे आप अपने उसको में अपने इस हर हर काम की फ़ीस देनी है और थोड़ी बहुत भी फ़ीस नहीं, बहुत ज़्यादा। और दूसरी तरफ साथ ही उन्होंने पॉलीगॉन नेटवर्क ऐड कर दिया है जिसके अंदर आप रहते हुए आप NFT को उसी मार्केट के अंदर, ओके, कोई फ़र्क नहीं है, उसी मार्केट के अंदर रहते हुए आप पॉलीगॉन ब्लॉकचेन के थ्रू अपने NFT को सेल कर सकते हैं और आपको एक रुपया भी देने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तो ज़बरदस्त चीज़ है। तो ये था ओपन सी। अब मैं अपने अगले वाले की तरफ बढ़ता हूँ। ओके, नेक्स्ट जो है वो है ये निफ्टी गेटवे, ठीक है, ये आप देख सकते हैं, इसका नाम है निफ्टी गेटवे। आ, ये दूसरी बड़ी मार्केट प्लेस है। आ, इस यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर ज़्यादातर जो बड़े आर्टिस्ट हैं और जो सेलिब्रिटीज़ हैं, ठीक है, वो यहाँ पर उनका ज़ोर ज़्यादा है। वो अपना जो आर्ट वर्क है, वो अपने जो डिजिटल आर्ट है वो यहाँ पर ज़्यादा बेचते हैं। या इसलिए अगर आप नए हैं तो आपको यहाँ पर अपने NFTs बेचने में प्रॉब्लम होगी, क्योंकि यहाँ पे फ़ीस और प्राइस का बहुत ज़्यादा इशू होता है। दूसरी चीज़ ये है कि ये सिर्फ़ और सिर्फ इथीरियम बेस्ड है। जैसा मैंने आपको अभी बताया कि ज़्यादा तकरीबन सभी के सभी मार्केट प्लेस जो हैं वो इथीरियम बेस्ड हैं। तो ये इसके यहाँ इस मार्केट प्लेस में आपके पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है किसी और ब्लॉकचेन को इस्तेमाल करने की, सिर्फ इथीरियम बेस्ड है। और आपको उसके लिए अगर आप यहाँ पे अपने NFTs को को ला के उसको ख़रीदना बेचना चाहते हैं तो आपको इथीरियम की गैस फीस देने के लिए आपके वॉलेट के अंदर पैसे होने चाहिए। इसका एक बेनिफिट इस वेबसाइट का ये है कि अगर आपको जो डिजिटल वॉलेट्स हैं जैसे मेटामास्क है और ट्रस्ट वॉलेट और इस तरह के दूसरे जितने भी डिजिटल वॉलेट्स हैं, crypto वॉलेट्स, अगर आपको आपके पास वो नहीं है तो भी आप अपने क्रेडिट कार्ड के ज़रिए से NFTs को ख़रीद सकते हैं। ओके, ज़रूरी क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आपके पास डिजिटल वॉलेट ही हो। ओपन सी के अंदर आपको डिजिटल वॉलेट ही चाहिए ब्लॉकचेन के साथ कनेक्ट करने के लिए और दूसरे काम करने के लिए, मेंटेन के लिए। लेकिन यहाँ पर आप को ब्लॉक किसी वॉलेट की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ़ और सिर्फ क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड, अपने बैंक कार्ड अगर आपके पास है तो उसको इस्तेमाल करके आप डायरेक्टली भी यहाँ पे उसके साथ ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। लेकिन जैसा मैंने कहा कि आपको हमेशा आपको ज़हन में रखना पड़ेगा कि गैस फ़ीस जो है वो बहुत ज़्यादा होती है उसके बारे में कि वो आप यहाँ पर करना चाहते हैं कि नहीं। प्लस आपको मैंने जैसा बताया यहाँ पर आपको बेचने में चीज़ें मुश्किल होंगी क्योंकि ये ज़्यादातर यहाँ पर जो बड़े आर्टिस्ट हैं वो होते हैं।
ओके, अगली जो मार्केट है उसका नाम है रेयरेबल। ये आप देख सकते हैं R A R I B L E. Okay, ये वाली जो मार्केट प्लेस है इन्होंने भी अभी कुछ ही अरसा पहले इस ये भी साल इथीरियम ब्लॉकचेन पर थे, लेकिन अब इन्होंने उसको आ, उसके अंदर दो और ब्लॉकचेन ऐड कर दिए हैं, टेजोस और फ्लो। अभी मैं आपको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में नहीं एक्सप्लेन कर सकता क्योंकि अगर उसमें जाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अभी मैं आपको सिर्फ एन NFT जो मार्केट प्लेसेस हैं उनके बारे में बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप जो भी मार्केट प्लेस इथीरियम के अलावा कोई और ब्लॉकचेन ऑफ़र करती है, इसका मतलब है कि वहाँ पर गैस फीस जो है वो आपको काफ़ी बहुत ज़्यादा कम देनी पड़ेगी या हो सकता है बिल्कुल भी ना देनी पड़े। लेकिन अगर आप किसी ऐसी मार्केट प्लेस में NFT अपना सेल करते हैं जहाँ जो सिर्फ इथीरियम बेस्ड है, तो ऑब्वियसली आपको उसकी गैस फीस का जहन में रखना पड़ेगा हर बारी। तो ये एक ये भी एक बहुत बड़ी वेबसाइट है, यहाँ पर भी आप अपने NFT sell कर सकते हैं। अब अगली वाली को देखते हैं। ओके, ये बाइनेंस की मार्केट प्लेस है NFTs के लिए। ओके, इसको तो बाइनेंस का नाम अगर आप crypto करेंसी में कुछ अरसे से हैं तो आपने बाइनेंस का नाम तो डेफिनेटली सुना ही होगा। सभी बाइनेंस का नाम जानते हैं और ये बाइनेंस के बेस पे market NFT market place है। आप देख सकते हैं कि ये अगर इस पर मैं मार्केट प्लेस पर क्लिक करूं तो यहाँ पर आपको बता रहा है कि टॉप सेल्स में कौन से हैं, टॉप कलेक्शंस कौन सी हैं और सबसे टॉप क्रिएटर कौन से हैं NFT के, और इस तरह की और चीज़ें भी यहाँ पर आ रही हैं। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से दूसरी मार्केट प्लेस में चीज़ें होती हैं। बाइनेंस के ऑप्शन यहाँ पर मार्केट प्लेस पे आपके दो ऑप्शंस हैं। एक तो आप इथीरियम के को इस्तेमाल कर सकते हैं ट्रेडिंग करने यानी ट्रांजैक्शन फ़ीस पे, पे करने के लिए, और दूसरा बाइनेंस का जो अपना टोकन है BNB वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बल्कि अगर आपको वही करना चाहिए क्योंकि यूँ समझें कि अगर आप इथीरियम के बेस पे अगर आप कोई ट्रांजैक्शन करते हैं, अगर आपको वहाँ पे सौ डॉलर देने पड़ते हैं एक ट्रांजैक्शन के, एक स्टेप करने के, तो यहाँ पर आपको एक डॉलर देना पड़ेगा। इतना ज़्यादा फ़र्क है। तो ज़ाहिर है हर कोई यही चाहेगा कि भाई वो एक डॉलर में जब एक काम हो जाता है तो सौ डॉलर दे के क्यों काम करे। थोड़ा सा फ़र्क तो नहीं है, तो बहुत ज़्यादा फ़र्क है। तो ये बाइनेंस की market NFT market place है जहाँ पर आप अपने NFTs को सेल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये सब चल रहा है। ओके, इसके अलावा एक चीज़ और जो आपको मैं जो अच्छी चीज़ बताऊँ बाइनेंस की, वो ये है कि यहाँ पर आप NFT को सेल करके आप डायरेक्ट इसको कन्वर्ट कर सकते हैं अपनी लोकल करेंसी के अंदर और इसको विड्रॉ भी कर सकते हैं। दूसरी जो अभी जो अभी अभी तक हमने जो पिछली जो तीन मार्केट प्लेसेस देखी हैं उधर ये ऑप्शन नहीं है।
लेकिन हर मार्केट प्लेस के अपने बेनिफिट्स या आप यूँ कह लें एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस होते हैं। अभी मैं एक एक मार्केट प्लेस के एडवांटेज और डिसएडवांटेज की डिटेल में नहीं जा सकता, वरना तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। अभी मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि कौन कौन सी मार्केट प्लेस की ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। तो ये भी एक बाइनेंस की ऑप्शन है। इसी तरह अब मैं आपको अगली वाली की तरफ लेके चलता हूँ। अब ये एक एक और है सुपर रेयर, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं एक और मार्केट प्लेस है, ये सिर्फ और सिर्फ इथेरियम बेस्ड है, ठीक है। यहाँ ये किसी और ब्लॉकचेन पे नहीं चलती, तो ज़ाहिर है कि गैस फीस सबसे पहले फ़ौरन आपके जहन में बात आएगी कि उसका क्या करना है, आप गैस फीस देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते। और दूसरा इनका ये एक इशू अभी ये भी है कि ये ना आ, हर एक को अलाउ नहीं करते हैं कि आप वहाँ पर आके अपनी NFTs को सेल कर सकते हैं। आप देख लीजिए जैसे लिखा हुआ है कि जी buy and sell NFTs from the world's top artist. इसका मतलब है कि जो प्राइवेटली लोग अपने NFTs बना रहे हैं या बनाना चाहते हैं, जब वो यहाँ पर आके अपना अकाउंट बनाए बनाने की कोशिश करेंगे या अपनी ट्रांजैक्शन करने की कोशिश करेंगे बेचने के लिए, ख़रीदने के लिए नहीं, बेचने के लिए, तो आपको प्रॉब्लम होगी। अगर आप ऑलरेडी आप कोई बड़े आर्टिस्ट नहीं है और फेमस नहीं है, तो ये आपको शायद आपकी एप्लीकेशन को या आपके अकाउंट को एक्सेप्ट ना करें। अगली जो हमारी मार्केट प्लेस है वो ये आप देख सकते हैं एसिंक, ठीक है। और इसके अपने कुछ एडवांटेजेस हैं, उसकी डिटेल में मैं नहीं जा रहा, लेकिन ये सिर्फ इथेरियम बेस्ड है। और लेकिन इसका इसमें आपको इस मार्केट प्लेस में आपको अपने NFTs यहाँ पर अगर आप उसको सेल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको टेक्निकल नॉलेज कुछ ज़्यादा चाहिए होती है NFTs के बारे में। अगर आपके पास वो टेक्निकल नॉलेज और नहीं है तो आपको यहाँ पर अपने जो है उसमें प्रॉब्लम आएगी, मुश्किल होगा। आ, बहुत सारे लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। आ, आप देख रहे हैं कि लोग इसको अभी बता रहे हैं कि कितने कितने की लगी हुई है, मिंटिंग कितने में कितने की होगी, और आप देख सकते हैं। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आप अपना अकाउंट बना सकते हैं, कोई मसला नहीं है, लेकिन ये सिर्फ इथेरियम बेस्ड है। प्लस आपको यहाँ पर मिंटिंग करने के लिए और सेलिंग करने के लिए आपको कुछ टेक्निकल नॉलेज होनी चाहिए। अगर वो नहीं है तो आपको मुश्किल होगी। इसलिए आ, अगर आप इतने टेक्निकल माइंडेड नहीं हैं तो आप इसको अवॉइड करें। ये एक और है, इसका नाम है मेकर्स प्लेस, ठीक है। आ, बिल्कुल कोई इसमें ये भी सिर्फ इथेरियम बेस्ड है। जैसा मैंने आपको बताया कि ज़्यादातर इथेरियम बेस्ड हैं, और तो यहाँ पर भी फ़ीस का प्रॉब्लम हो आपको हमेशा होगा। लेकिन अगर आपको ये मार्केट प्लेस अच्छी लगती है, क्योंकि हर एक की अपनी पसंद नापसंद भी होती है, तो आप इसको भी देख सकते हैं कि यहाँ पर आप आ सकते हैं।
इसके अला इसके अलावा यहाँ पर कुछ और ख़ास एक्स्ट्रा बताने की बताने वाली चीज़ अभी नहीं है। जब मैं एक एक मार्केट प्लेस की डिटेल में जाऊँगा, उनके बेनिफिट्स और एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज में, फिर मैं उसकी एक्सप्लेन करूँगा कि कौन सी कहाँ पर क्या हो सकता है, कहाँ पर क्या नहीं करना चाहिए आपको। लेकिन आप अगर ख़ुद देखना चाहें तो बहुत कुछ पढ़ने के लिए है, बहुत कुछ सीखने के लिए आप वो कर सकते हैं। ये अगले है नोन ओरिजिन, ठीक है, आप देख सकते हैं नोन ओरिजिन डॉट आई ओ। ये भी एक और मार्केट प्लेस है, आप यहाँ देख सकते हैं प्राइमरी है, इनकी दो डिफरेंट मार्केट प्लेसेस हैं, मार्केट्स हैं। आप उनका डिफरेंट, अभी मैं उसकी डिटेल में नहीं जा रहा। ये सिर्फ इथीरियम बेस्ड है और इसके अलावा बाकी सारी चीज़ें वैसे ही होती हैं जैसे कि किसी भी दूसरी मार्केट प्लेस में है। आपको डिजिटल वॉलेट चाहिए होता है जो कि आप यहाँ देख रहे हैं, उसको कनेक्ट करना होता है और फिर उसमें आपके पास इथीरियम के जो टोकन्स हैं वो होने चाहिए, काफ़ी सारे होने चाहिए क्योंकि इसकी फ़ीस बहुत ज़्यादा है। और उसके बाद आप यहाँ पर आके अपने NFTs को सेल कर सकते हैं, mint कर सकते हैं, जो भी करना, या कि दूसरों के एन एफ टीज़ उसको आप ख़रीद कर सकते हैं, ट्रेडिंग कर सकते हैं। और ये हमारी नंबर नाइन पर है, एक और है, इसको आप देख सकते हैं फाउंडेशन डॉट ऐप। ये भी, ये आर्टिस्ट जो लोग हैं, जो यानी में बड़े आर्टिस्ट जो हैं ज़्यादातर वो इसको इस्तेमाल करते हैं, ये उन्हीं वही लोग उसको चलाते भी हैं। अगेन ये सिर्फ़ और सिर्फ इथीरियम बेस्ड है, इसलिए गैस फीस का प्रॉब्लम है। आप यहाँ पर आ सकते हैं, आप अपना कर सकते हैं, लेकिन आपको आ, आपको प्रॉब्लम होगी क्योंकि ज़्यादातर लोग जो यहाँ पर आ, जो बायर्स आते हैं वही एक्सपेक्ट करते हैं, उनकी तवक्को होती है कि यहाँ पे जो भी सेलर्स हैं, जो भी आर्टिस्ट हैं, वो फेमस आर्टिस्ट हैं। इसलिए आप अगर वो आपका नाम यहाँ पे देखेंगे और वो आपको आप पहचानते नहीं हैं तो ज़्यादा चांस है कि वो आपके NFTs को अवॉइड ही करेंगे। तो आप यहाँ पे अकाउंट बना सकते हैं, लेकिन आप इस इससे दूसरी बाइनेंस की या दूसरी जो ओपन सी मार्केट प्लेस मैंने आपको दिखाई है वो यूज़र्स के लिए ज़्यादा बेहतर है, लेकिन ये भी एक ऑप्शन है। और एक जो नेक्स्ट है वो है ज़ोरा, ज़ोरा डॉट सी ओ, ठीक है। यहाँ पर आप डिफरेंट तरह के जो एन एफ टी आर्ट्स हैं, यानी पिक्चर्स के अलावा आप म्यूज़िक को भी आप यहाँ पर सेल कर सकते हैं। अगर आपने अपना कोई ख़ुद ही आपने कोई ऑडियो एडिटिंग की है या अपना म्यूज़िक खुद क्रिएट किया है तो उसकी भी आप NFT में उसको आप NFT में कन्वर्ट करके आप यहाँ पर आ, उसको सेल कर सकते हैं। कॉम्प्लेक्स है ये, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, उस इसको आपको इस्तेमाल करने के लिए पहले थोड़ा सा सीखना पड़ता है।
और लेकिन आप इस यहाँ पर ऑप्शंस काफ़ी सारे हैं। मेन चीज़ ये है कि ये भी इथीरियम बेस्ड है सिर्फ और सिर्फ, अभी कोई और ब्लॉकचेन की ऑप्शन अवेलेबल नहीं है यहाँ पर, तो आपको वो चीज़ जहन में रखनी होगी। ये हमारा नंबर टेन जो मैंने आपको बताया था कि जो टेन जो मेन मार्केट प्लेसेस हैं वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर दिखाऊंगा। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि सिर्फ यही मार्केट प्लेसेस नहीं और भी हैं, ठीक है, और और भी आती भी रहेंगी अभी, क्योंकि ये अभी दुनिया में नई चीज़ है, तो इस अभी आपको बहुत सारी मार्केट प्लेस आती रहेंगी। जैसे जैसे और मार्केट प्लेसेस आएंगी और उनकी कौन सी रैंकिंग है, जैसे जैसे मार्केट डिफरेंट मार्केट प्लेस में नए फीचर्स आते हैं, जैसे ब्लॉक चेन्स को ऐड करते हैं और गैस फीस कम करते हैं और जो कुछ भी चीज़ें आती हैं उसके ऊपर मैं आपको update करता रहूँगा। अगर आप NFT में इंटरेस्टेड हैं जो कि, और अगर आप कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं तो उसके लिए मैं आपको डेफिनेटली कहूँगा कि ये बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है जहाँ पर आके कि आप अपने पैसे कमा सकते हैं घर बैठ के और ठीक ठाक पैसे कमा सकते हैं। अभी पिछले दो ही दिन पहले एक NFT बिका है, उसकी की उसकी जो कीमत थी वो तकरीबन तीस करोड़ रुपए थी, ठीक है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि और NFTs के, के, के क्या है। और यहाँ पर भी अगर आप देखें देखें टू ई टी एच यानी दो इथीरियम, एक इथीरियम की प्राइस आप देख लें इस वक्त तीन हज़ार डॉलर से ऊपर है, ठीक है। तो बीस इथीरियम, पच्चीस, ढाई इथीरियम, डेढ़ इथीरियम, तो आप इथीरियम तो, तो आप NFTs के ज़रिए काफ़ी पैसे बना सकते हैं। आ, तो ये बस मैंने आपको इस वीडियो में बताया डिफरेंट प्लेसेस। अगली वीडियो के अंदर या एक और वीडियो में NFTs के ऊपर बनाऊंगा, बल्कि और कई वीडियोस बनाऊंगा जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि डिफरेंट NFTs NFTs market के अंदर को एक्चुअली यूज़ कैसे करते हैं, क्योंकि हर मार्केट के अंदर को यूज़ करने का थोड़ा सा डिफरेंट तरीका है। स्पेशली ओपन सी जो मैंने आपको सबसे पहले दिखाई थी, क्योंकि वहाँ पर लोग टेक्निकली थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं, इसलिए कि उसके अंदर आपको डिजिटल वॉलेट चाहिए होता है, उस वॉलेट के अंदर आपको इथीरियम चाहिए होता है। अगर आपने पॉलीगॉन पे जाना है तो पहले अपने वॉलेट के अंदर पॉलीगॉन को ऐड करना पड़ता है, फिर पॉलीगॉन के का जो टोकन है उसको ऐड करना पड़ता है, तो और फिर उसकी बेस पर आप उसका अकाउंट सेटअप करते हैं। तो ये सब चीज़ें मैं आपको सेपरेट वीडियो में बताऊंगा, वरना तो आप जानते हैं कि ये बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। तो खैर, अब आपको इस ये पता चल गया कि कहाँ पर आप अपने NFTs को सेल कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई है, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में पूछ लें, और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, शुक्रिया, और मिलते हैं अगली वीडियो में।